श्रीलंका का एक खिलाड़ी था। उसके दिमाग में बस एक ही चीज चलती थी, cricket, cricket और बस cricket. अपनी कड़ी मेहनत और लगन के दम पर उसे श्रीलंकन टेस्ट टीम में डेब्यू करने का मौका मिला। पहली इनिंग्स जीरो पर आउट, दूसरी इनिंग्स जीरो पर आउट, टीम से निकाल दिया गया। Practice, practice, practice. First class match में लगातार अच्छा प्रदर्शन किया। 21 महीने बाद फिर से मौका मिला। पहली इनिंग्स जीरो पर आउट, दूसरी इनिंग्स एक रन पे आउट, फिर टीम से बाहर। Practice, practice, practice. First class matches में हजारों रन बना डाले और सत्रह महीने बाद एक बार फिर से मौका मिला। पहली इनिंग्स जीरो पर आउट, दूसरी इनिंग्स जीरो पर आउट, फिर टीम से निकाल दिया। Practice, practice, practice. तीन साल बाद एक बार फिर उस खिलाड़ी को मौका दिया गया जिसका नाम था marvan atapattu. इस बार अट्टापट्टू नहीं चूका। उसने जमकर खेला, श्रीलंका की ओर से सोलह शतक और छह दोहरे शतक जड़ डाले और श्रीलंका का सबसे सफल कप्तान बना है। सोचिए, जिसको दूसरा रन बनाने में छह साल लगे वो इतना बड़ा कारनामा कर सकता है, तो कोई भी आदमी कुछ भी कर सकता है। कुछ करने के लिए डटे रहना पड़ता है, लगे रहना पड़ता है। मैदान छोड़ देना आसान होता है, मुश्किल होता है टिके रहना। और जो टिका रहता है वो आज नहीं तो कल जरूर सफल होता है। इसलिए आपने जो कुछ पाने का निश्चय किया हो उसे पाने की अपनी जिद मत छोड़िए। मन से किए गए छोटे प्रयास हमेशा बड़ा परिणाम देते हैं। जिद कायम रखिए, मंजिल आपकी मुट्ठी में है।